रजनीती और फिल्मी सितारों का साथ आज का नहीं बलकी बरसो पुराना है बरसों से कई अभिनेता, अभिनेत्री, बड़े या छोटे परदे के साथ साथ रजनीती में भी अपना हाथ आजमाते आए हैं कभी तो वो सफलता की सीड़ी को चड़ जाते हैं और कभी कभी सिर्फ नाम भर के लिए राजनीती में होकर रह जाते हैं अभी लोगसभा चुनाव सिर्पर हैं तो जाहिर तोर पर कई सितारों का अलग-अलग पार्टियों में आवागमन भी लगा हुआ है भुचपरी सुपरस्टार दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ ने बीजेपी का दामन थामा तो बड़े परदे की बहतरीन अदाकारा उर्मिला मातोंड कर ने कॉंग्रेस का हाथ पकड़ लिया और दूसरे के धर्म पर चिपड़ी करने से पीछे नहीं हट रही कहते हैं कि जिनके घर शीशे के होते हैं वो दूसरों के घरों पर पत्थर नहीं फेका करते लेकिन शायद इस कहावत से उर्मिला मातोंड कर अन्जान ही है तभी तो खुद का धर्म बताना नहीं चाहती ही लेकिन हिंदू धर्म पर टिपड़ी कर कॉंग्रेस की नजर में उपर उठना चाहती है मुंबई उत्तर संसिदिय सीट से कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़ रही उर्मिला मातोंड कर की नजर में हिंदू धर्म दुनिया का सबसे हिंसक धर्म है जिसके खिलाफ मुंबई पुलस में शिकायत भी दर्च कराई गई है बीजेपे कारेकरता सुरेश नखुआ ने हिंदू विरोधी टिपड़ी करने पर उर्मिला मातोंड कर के खिलाफ शिकायद दर्च कराई है और कहा है कि कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी के कहने पर ही उर्मिला मातोंडकर ने हिंदू धर्म के विरोध में ऐसी टिपड़ी की है नखुआ ने सिर्फ मातोंकर ही नहीं बलकि कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी और इंट्रव्यू लेने वाले निजी चैनल के पत्रकार के खिलाफ भी पोवई पुलिस थाने में शिकाय दर्च कराकर कारवाई की मांगी है कॉंग्रेस का दामन थामने वाली उर्मिला मातोंकर देश का विकास तो चाहती है और अपने विचारों को सर्वोपरी भी रखना चाहती है अगर वो हमेशा से ही नहरू गांधी और सरदार वल्लब भाई पतेल की विचारधारा से प्रभावित रही उन्ही विचारों के साथ बड़ी हुई तो फिर किसी और के धर्म पर टिपड़ी करना या उसको हिंसा का प्रतीक बताना उन्होंने कहां से सीखा ये उनके अपने विचार है या फिर वो नहरू गांधी और सरदार वल्लब भाई पतेल को खुद का आदर्श बता कर फिर इस तरह की टिपड़ी कर इन्ही लोगों की नाम को खराब कर रही है कॉंग्रेस को जरूरत है तो एक बार फिर उर्मिला को पार्टी में शामिल कर लेने के बाद उनको कोई जिम्मिदारी देने से पहले उस पर विचार करने की क्यूंकि अगर ऐसा ही रहा तो जो थोड़ा बहुत हिंदू वोट बैंक कॉंग्रेस के साथ रहे गया है वो भी अपना रास्ता बदलने पर मजबूर हो जाएगा क्यूंकि भारतिय संस्कृती में धर्म सबसे उपर है और कोई किसी के धर्म के उपर उंगली उठाए वो कभी कभी बरदाश्त से परे हो जाता है जिसका परिणाम फिलाल कॉंग्रेस के लिए घातक साबित हो सकता है आज मेरी लिए महत्वपूर्ण दिन है क्योंकि मैं आज सक्रियर राजनीती में अपना पहला कदम रखने चाहरे हूँ सक्रियर राजनीती कहने का वज़य यह है क्योंकि मैं ऐसे परिवार से हूँ जिस परिवार में मेरी बच्पन से thinking जो है मेरी सोच, मेरी समझ परंपुजा महात्मा गांधी जी, पंडित जवारलाल नहरुजी, सरदर वल्लब भाही पटेल इन लोगों के विचारों पे टिकी हुई है, बनी हुई है मेरी पूरी personality, thinking ये सारी इनके ख़यालों पे निर्भर है ये अलग बात है कि एक academic oriented family से आके मैं filmों में चली गई और आप सब के बहुत सारे सहकार्य से और लोगों के बहुत सारे प्यार से इतनी बड़ी career तै कर पाई, लेकिन एक कही न कही एक सामाजिक तरफ का जो जागरूपता होती है, जो हर एक नागरिक में होना ज़रूरी होता है ये इसकी समझ मुझे बहुत बचपन से मेरे माता पिता से दी गई थी और मुझे ऐसे लगता है कि जिन लोगों ने हमारी इस लाखों मोलों के आजादी के लिए अपने जान दे दी उन्होंने हमको उससे भी बड़ी एक चीज दी है, उसके बाद हमारे आजादी के साथ क्या करें उसे समझने के लिए और वो है हमारा सवविदान ना मैं यहां चुनाओ के चलते मैंने पार्टी जोइन की है, ना मैं चुनाओ के खतम होने के पाथ पार्टी से दूर जाने वाले हो I'm here to stay, I'm here because I believe in the ideology of Congress, I believe in what it stands for मेरे ख्याल से आज के दौर में, जबके केंद्र में यह पार्टी सत्ता में ना होने के बावजूद मैं पूरे जदो जहसे, मैं पूरे अपने thinking, मेरे पूरे जो आचार, विचार सब के साथ अगर इस Congress Party से जुड़ना चाहते हूँ मैंने मेरे जिंदगे में कोई चीज हाफाटे लेनी किया, ना मैं यह करना चाहूँगी क्योंकि जब आप लोगों के बीज उनकी सेवा करने का अंदेशा लेके जाते हो, तो यह बहुत बड़ी responsibility होती है तो मैं कहीं जाने वाली हो नहीं नमस्कार, अशोक चोहान जी, विजे वधितवर जी, सुभाष धोटे जी, नंदू नागरकर जी, हमारे candidates, सुरेश धंदरकर जी, नामदेव सेंदी जी, पार्टी के हमारे सब कार्य करता, Youth Congress, NSUI, महिला Congress, सेवधल के हमारे सब लोग, NCP के नेता, NCP के कार्य करता, भाई और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, इतनी गर्मी में आप आए, मेरी बात सुनने आए, इसके लिए आप सब को बहुत-बहुत धन्यवाद, और गुड़ी पाड़वा के लिए, आप सब को बहुत-बहुत शुप कामना है, आपको याद होगा, कि 2014 के चुनाओं में, हर भाशन में, प्रधान मंत्री ने, 15 लाक हर बैंक अकाउंट में डालने की बात की थी, याद है आपको? भूल गए? याद है न? आया? बैंक अकाउंट में मिला 15 लाक? अच्छा, 10 रुपए मिले? नए. तो हर भाशन में वो ये कहते हैं, और एक उनका भाशन मैंने भी देख लिया, मैंने सोचा कि ये आईडिया तो अच्छा है, 15 लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालने का आईडिया तो बड़ा अच्छा है, अच्छा लगा मुझे? मगर जूट था, 15 लाक जूट था, तो कुछ महीने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के इकॉनमिस्स को, ठिंक टैंक को बुलाया, और उनसे मैंने कहा देखिए, नरेंद्र मोधी जी ने 15 लाक का नंबर दिया, और जूटा नंबर था, खोकला था, उसमें कुछ दम नहीं था, और पिछले पाँच सालों से नरेंद्र मोधी एक के बाद एक हिंदुस्तान के चोरों को, सीधा बैंक अकाउंट में पैसा दे रहे हैं, निरव मोधी को 35,000 करोड़, विजे मालिया 10,000 करोड़, अनिलंबानी 45,000 करोड़ रुपे, बैंक से 30,000 करोड़ रुपे, राफाईल गोटाले में, तो मैंने कॉंग्रेस की ठिंक टाइंक से पूझा, एक बात बताओ, अगर हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान के 20 प्रतिशनत सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में, हम हर महीना पैसा डालें, तो कितना पैसा डाल सकते हैं, पहला सवाल क्या ये किया जा सकता है, और दूसरा सवाल, मुझे नंबर दो, मैं बड़े मतलब बड़ी थेयरी नहीं चाहता, किताब देखना नहीं चाहता, मैं एक नंबर चाहता हूँ, नरेंद्र मोधी ने पंद्रा लाग का जूटा नंबर दिया, मैं सच्चा नंबर चाहता हूँ, गए, पांच-छे महीने उन्होंने काम किया, मैंने उन्से एक और बात कही, हम अर्द्व्यवस्ता को नश्ट नहीं करना चाहते हैं, तो जो भी नंबर आप मुझे दोगे, उससे देश की अर्द्व्यवस्ता को फाइदा होना चाहिए और नुकसान नहीं होना चाहिए, छे महीने बाद, वापिस मेरे पास आए, कागज पे उन्होंने एक नंबर लिखके मुझे दी दिया, कागज पे लिखा था, 72,000 रुपे हर साल, अब आप पूछो गई ये, 72,000 रुपे है, ये क्या नंबर है, और मैं आज यहाँ आपको बताना चाहता हूँ, इस नंबर को आप दूसरे तरीके से भी देख सकते हो, 72,000 रुपे एक साल में, 3,60,000 रुपे पाँच साल में, नरेंद्र मोदी ने 15,00,000 का जूट बोला, मैं आपको 3,60,000 की सचाई बोल रहा हूँ,